आओ देखो समझो, गेनिंग रेशियो के बारे में देखिए। अब तक आपने देख लिया कि भाई न्यू रेशियो कैसे निकलेगा। कल सेक्रीफाइसिंग के बारे में बात चल रही थी, अब गेनिंग से रिलेटेड दो क्वेश्चन देखिए। हमें ये तो पता है कि भाई गेनिंग का फॉर्मूला क्या है, न्यू माइनस ओल्ड। अब कभी कभी क्या होगा कि आप सेक्रीफाइस निकाल रहे हैं लेकिन माइनस में आ गया तो वो गेन कहलाएगा, तो एक ही फॉर्मूले से काम चल जाएगा, बस माइनस में अगर आ गया तो उसको गेन कह लीजिएगा। क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि ए बी और सी तीन लोग थे, सिक्स थ्री वन के हिसाब से। डी इनके पास आया और उनका रेशियो हो गया थ्री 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 वन। कह रहा है डिटरमाइन करिए सेक्रीफाइसिंग रेशियो, कौन सा कह रहा है, लेकिन ये क्वेश्चन इस तरह का है कि इसमें किसी ना किसी पार्टनर को हो सकता है गेन हो जाए। तो हम अगर इसको सॉल्व करना शुरू करें तो अलग अलग इस तरह से बना ले रहे हैं, ए बी सी और डी। यहाँ पे मैं डी को इसलिए ले रहा हूँ कि मुझे कुछ बात समझानी है, हाँ कुछ बात समझाऊंगा इसलिए। यहाँ पे देखिए ओल्ड माइनस न्यू पता है हमें, क्योंकि क्वेश्चन में सेक्रीफाइस कह रहा है। ओल्ड है six by ten minus three by ten, यही तो होगा, three by ten minus three by ten, one by ten minus three by ten. और इसको तो सीधा सीधा गेन हो रहा है क्योंकि इसका पुराना तो कुछ है नहीं, तो इसका सिर्फ वन अपॉन टेन जो है वो गेन है, क्योंकि जो जितने शेयर से आता है वो उसका गेन ही गेन होता है। कोई परेशानी इस बात में? ये वन अपॉन टेन हो गया ना, ये सब में टेन है, ये सब प्लस करते हैं ये, ठीक है ना। इसको देखिए ये आ गया थ्री अपॉन टेन, लेकिन ये प्लस का आया है, प्लस का मतलब सेक्रीफाइस। ये जीरो आ गया, ये आ रहा माइनस का टू बाई टेन, इसको गेन हो गया, समझ रहे हैं। अब मसला ये है कि एक क्वेश्चन में जितना गेन है उतना ही सेक्रीफाइस होता है। सेक्रीफाइस है थ्री बाई टेन और टोटल गेन भी कितना है, टू और वन कितना हो गया थ्री, गेन गेन हो गया ना, प्लस कर लो, टोटल गेन भी कितना हो गया थ्री बाई टेन। समझिए इसको, समझ में आ गया तो लिख लीजिए। अगला क्वेश्चन है जरा कुछ बढ़िया सा, उसको बहुत अच्छी तरह समझना है आपको, बस खत्म। और क्या, टॉपिक तो गेनिंग रेशो का था, लेकिन हमें एक ही पढ़ना है सेक्रीफाइसिंग वाला, उसी को अगर निगेटिव में निकाल लेंगे तो क्या कहेंगे कि गेन हो गया। देखो बहुत ही शानदार क्वेश्चन, क्या कह रहा है क्वेश्चन आपसे कि एल और एम दो पार्टनर हैं, तो ये तो आसान बात है, हमें पता है भाई, अच्छा लग रहा है सुनने में। इनका रेशियो है five is to three, they admit N, ये भी बढ़िया लग रहा है, आसान सा है, and decide that profit sharing ratio between M and N, M और एन के बीच में रेशियो रहेगा Shall be same as existing between L and M. कह रहे हैं जो रेशो एल और एम के बीच में इस टाइम है कितना है, वो अब रहेगा एम और एन के बीच में। यही तो मतलब हुआ इस बात का। कह रहे हैं कैलकुलेट करिए पहले तो न्यू रेशो और फिर सेक्रीफाइसिंग रेशो। तो आपको जो है न्यू और सेक्रीफाइसिंग रेशो कैलकुलेट करने हैं। अब पहले समझेंगे इस चीज़ को हम। इसमें मसला ये है कि एम के तो ऐसे दो दो रेशो बन गए, कौन सा वाला नंबर रखा जाएगा इसके पास, समझ में आ रहा है ना क्वेश्चन भाई। वैसे तो इनका है फाइव इस टू थ्री, लेकिन अब से एम और एन का फाइव इस टू थ्री रखना है आपस में, तो कैसे होगा? तो हमें क्या करना है, हम ये देखेंगे कि इस टाइम जो एम है वो एल का कितना परसेंट है। समझिए चीज को क्या करना है, एम जो है वो एल का कितना परसेंट है, तो share of M as a percentage of L, इस तरह से हो पाएगा ये, देखेंगे। तो इसका ये मतलब हुआ कि यहाँ थ्री है, यहाँ फाइव है, इंटू हंड्रेड कर दीजिए, तो ये पता लग जाएगा कि ये इसका कितना परसेंट है। तो ये इसका साठ परसेंट आएगा। बेटा यहाँ समझो कितना आएगा, साठ परसेंट। इतनी बात समझ पा रहे हैं आप? ये सारा ढूंढने में निकाल दिया आपने। हाँ, अब इसका यह मतलब हुआ कि अगर ये इसका सिक्सटी परसेंट है तो एन जो है वो एम का सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। जब तो ऐसा ये हिसाब बनेगा जो ये कहना चाह रहे हैं। और एम इस टाइम कितना है, थ्री, तो ये थ्री का सिक्सटी परसेंट आप कर दो तो एन पता लग जाएगा कितना है। हाँ, इस हिसाब से चलेगा ना, जब तीनों इस लाइन में आएंगे, ये इसका सिक्सटी परसेंट, तो इन दोनों के बीच का रिलेशन वो इन दोनों का रखवा रहा है, तो इस नंबर का सिक्सटी परसेंट देखिए, share of N as a percentage of M, जैसे एम को एल के हिसाब से देखा था तो अब एन को एम के हिसाब से, तो एम का इस टाइम कितना है थ्री, तो थ्री का सिक्सटी परसेंट जो भी होगा वो इसका होना चाहिए, तो ये आ जाएगा वन पॉइंट एट। कितना आ जाएगा? अब ये पॉइंटों में तो कभी शेयर लिखा हुआ देखा नहीं है हमने, तो हम क्या करेंगे, L is to M is to N करेंगे, five is to three is to one point eight करेंगे। सही है, इतनी बात समझ में आ रही है? और नीचे भी तो एक जीरो चल रहा है, हाँ कटा तो कटा तो एक ही है, लाइन दो पे चली गई है। अब इसके नीचे टेन है, इसके नीचे टेन है, इसके नीचे टेन कैसा आएगा?
जब इसको हम थर्टी कर देंगे और इसको पचास कर देंगे, क्या ये बात अच्छी लग रही है आपको? तो ये बन गया fifty is to thirty is to अट्ठारह, दो से काटो पच्चीस इस टू पंद्रह इस टू नौ। ये इनका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो आया है। इतनी बात समझ में आ रही है? क्या था क्वेश्चन कि एल और एम दो लोग हैं फाइव इस टू थ्री में, एन आया और अब से एन और एम का जो शेयर है वो वो रहेगा जो एल और एम का हुआ करता था, यानी कि फाइव इस टू थ्री। अब ऐसे दो दो कैसे काम चलेंगे भाई? तो हमने देखा ये इसका कितना परसेंट है, साठ। तो अब यहाँ जो भी नंबर आएगा वो इसका साठ परसेंट हो, तुम थ्री का साठ परसेंट करो तो वन पॉइंट एट आता है। इस हिसाब से अब देखो इसका साठ परसेंट करो जरा तो पंद्रह आएगा, या इसको छोड़ो, अब तो हमारे पास यहाँ वैल्यू मिल गई है ना। अभी देखो, देखो इन दोनों का शेयर कितना है आपस में, इसे काटो, फाइव इस टू थ्री, वही है फाइव इस टू थ्री। और अब देखो इन दोनों का कितना है आपस में आ गया, यही करवाना चाह रहा था वो हमसे कि जो इन दोनों का है वो इन दोनों का रहे, तो ये आपस में फाइव इस टू थ्री और ये आपस में फाइव इस टू थ्री, ये कहना चाह रहा था। ये हमने निकाला न्यू रेशो। फिर करना सेक्रीफाइसिंग। सेक्रीफाइसिंग करना तो बहुत ही आसान है, एल एम और एन क्या करना है, ओल्ड माइनस न्यू। ओल्ड क्या है फाइव बाई एट और थ्री बाई एट, इसका तो ओल्ड है ही नहीं, तो अभी आया है माइनस न्यू कितना है भाई देखो ट्वेंटी फाइव बाई इनका टोटल कितना पचास, फोर्टी नाइन, और ये आ गया तुम्हारा पंद्रह बाई फोर्टी नाइन, और इसका आएगा नाइन बाई फोर्टी नाइन, इसका तो गेन होगा। इन दोनों को जल्दी सॉल्व करिए, बताइए कितना आ रहा है। एलसीएम निकालने के उसमें मत पड़िएगा, इसको जल्दी से मल्टीप्लाई कर लो, है ना, क्योंकि एलसीएम लोगे तो शायद ना मिले आपको इन नंबरों का एलसीएम आपस में, तो ना मल्टीप्लाई कर लीजिए आपस में और आप बना लीजिए forty nine into eight, three ninety two, three ninety two. अब फोर्टी नाइन को फाइव से कर दो और पच्चीस को आठ से कर दो, फोर्टी नाइन इंटू आठ, फोर्टी नाइन इंटू पाँच, दो सौ पैंतालीस, फोर्टी नाइन इंटू एट दो सौ पैंतालीस, और इसको करो दो सौ, ये आ गया पैंतालीस अपॉन नाइन्टी टू। इसका प्लस में आ रहा है, सेक्रीफाइस है इसका, सही है। इसका करो three ninety two, forty nine into तीन, वन फोर्टी सेवन माइनस आठ इंटू पंद्रह एक सौ बीस, twenty seven by three ninety two. अब हम ये चेक करना चाह रहे हैं कि हमने जो करा है वो सही करा या नहीं करा, समझ रहे हो? वरना हमें पता कैसे लगेगा? पता ऐसा लगेगा कि इन दोनों को प्लस करिए, इन दोनों का अगर आप सम करेंगे 45 और 27, ये बन जाएगा कहाँ? हाँ अभी इस, इसको कह रहे हो 392, ये टोटल 72 बन गया। लेकिन अब पता कैसा लगे सही है या नहीं, तो इस नंबर को उठाएंगे, नाइन एट से सेवेंटी टू होते हैं, अगर मैं इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लूँ 8 से तो ये नंबर ये बन जाएगा, अभी देखा हमने, और ये ये बन जाएगा। तो इसका मतलब हमने सही करा है। इनका जो रेशो आएगा आपस में, सेक्रीफाइसिंग रेशो 45 is to twenty seven, जिसको और काट सकते हैं हम 3 से, फिफ्टीन इज टू नाइन जो और कट सकता है फाइव इज टू थ्री, ये सेक्रीफाइसिंग रेशो आ जाएगा। समझ लीजिए इसको, फिर आगे चल रहे हैं। अब देखो यहाँ पे नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं, प्रीमियम फॉर गुडविल। समझिए, हमें पता है कि जब भी हम अकाउंट्स में यहाँ पे बात कर रहे होते हैं तो अगर किसी पार्टनर को सेक्रीफाइस हुआ या किसी को गेन हुआ तो जो गेन कर रहा होता है वो सेक्रीफाइस वाले लोगों को कंपनसेट करता है कि भाई मुझे गेन हुआ है तुम्हारी वजह से, यानी कि या फिर ये कह लो कि मेरी वजह से तुम्हें सेक्रीफाइस हुआ है तो मैं तुम्हें जो है कंपनसेशन दूंगा इस बात का, और वो कंपनसेशन आएगी in the form of goodwill, इसको हम कहते हैं प्रीमियम फॉर गुडविल। अभी इस तरह से है कि भाई ए और बी दो लोग हैं थ्री टू टू में, बड़ी अपना मौज की कट रही थी, इनकी जो प्रॉफिट आता दो लोग इसको रखा करते थे। लेकिन अब सी आया वन फोर्थ शेयर से, तो सी ने क्या करा, टोटल हिस्से में से वन अपॉन फोर रोटी अपने पास रख ली, जो बचा बोले लो तुम लोग खा लो इसे। तो अब क्या देखा हमने कि हम काफ़ी क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं ऑलरेडी, तो बताइए ज़रा आप लोग बिना कैलकुलेट करे बता पाएंगे इसका सेक्रीफाइसिंग रेशो क्या होगा इस क्वेश्चन का, थ्री टू टू, क्योंकि जो ओल्ड है वही सेक्रीफाइसिंग है, वन अपॉन फोर से आया, ये नहीं बताया ना कि वन अपॉन फोर उसने किसने किससे कैसे लिया, तो इसका मतलब जो ओल्ड था वही क्या है, सेक्रीफाइस। अब यहाँ पर क्या हुआ, क्वेश्चन में आगे बताएगा कि goodwill of the firm is valued at sixty thousand, या कुछ भी नंबर लिख देगा वो, क्वेश्चन की मर्जी है। हम समझना ही चाह रहे हैं कि हम इसका क्या करें। उससे पहले जरा यहाँ पे आइए, हम अभी क्वेश्चन में जब चलते रहेंगे, चैप्टर में देखते रहेंगे, और चैप्टर नंबर फोर हम कर चुके हैं, तो उसमें ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल था। गुडविल को दो तरह से ट्रीट करना होता है, या तो जो गुडविल है वो वैल्यूड वाली होगी या वो एग्जिस्टिंग गुडविल होगी। एग्जिस्टिंग का मतलब क्या होता है कि ऑलरेडी बैलेंस शीट में लिखी हुई है। वैल्यूड का मतलब ये है कि जिस दिन ये चेंजेस आ रहे हैं उसके लिए आपने कैलकुलेट करके देखी कि भाई कितनी गुडविल है। तो इस वाली गुडविल का आप हमेशा याद कर लें, सेक्रीफाइसिंग गेनिंग रेशो में ट्रीटमेंट होता है, इसका ओल्ड रेशो में होता है। ये सेम चीज, हाँ ये सेम चीज हमने किस में करी है, change in profit sharing ratio में, बस यहाँ हल्का सा नाम चेंज हो जाएगा उसके लिए। जी एग्जिस्टिंग ओल्ड वाले में ये वो है जो ऑलरेडी बैलेंस शीट में एसेट साइड पे अपीयर हो रही है। ये कैलकुलेटेड या वैल्यूड, मैं इसको न्यू गुडविल कहना पसंद करता हूँ। कभी आप अगर देखेंगे तो न्यू गुडविल कहूंगा तो उसका ये मतलब है उसको ओल्ड कह देंगे, जब ऑलरेडी पुरानी है ना, एग्जिस्टिंग एग्जिस्ट कर रही है, उसको ओल्ड गुडविल कह देंगे, और ओल्ड गुडविल को ओल्ड रेशो में और न्यू गुडविल को सेक्रीफाइसिंग गेनिंग रेशो में। लिख लीजिए बिल्कुल आप इस बात को। दोनों चैप्टर्स में थोड़ा सा फर्क है। उसमें वैल्यूड गुडविल की एंट्री बनती थी गेनिंग डेबिट टू सेक्रीफाइस उस वाले चैप्टर में, इसमें कुछ थोड़ा सा अलग है भाई, वो समझना चाह रहे हैं आप क्या अलग है इसमें। तो इसमें क्वेश्चन अब खत्म हुआ पूरा कि ए और बी दो लोग हैं थ्री टू टू में, सी आता है वन फोर्थ शेयर के लिए और goodwill of the firm is valued sixty thousand. अब हम इसको सॉल्व करने के लिए पहले सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालेंगे, जो कितना आ रहा है थ्री टू टू, क्योंकि जो ओल्ड है वही सेक्रीफाइसिंग होता है ऐसे केस में, इस टाइप के क्वेश्चनों में। अब गुडविल के बारे में अलग अलग केसेस हैं इस चैप्टर में, वो अलग अलग केसेस क्या हैं उनको हम समझने जा रहे हैं। फर्स्ट हेडिंग लिखिए आप लोग, हाँ ऐसे लिखिए, गुडविल इज पेड प्राइवेटली। हाँ ये पांच छह केसेस हैं गुडविल से रिलेटेड। पहली आप देख रहे हैं goodwill is paid privately. Privately का मतलब ये हो गया कि सी ने जो है ए और बी को बहुत ज्यादा इज्जत के साथ अपने घर बुलाया और अपने घर बुलाने के बाद चाय नाश्ता करवाया और फिर उसे गुडविल के पैसे दिए दिए। सी पैसे देगा इन्हें क्योंकि इसको शेयर मिल रहा है ना। तो अब इसने जो भी पैसा दिया है वो बिजनेस में नहीं दिया, बल्कि कहां पे जाके दिया है, घर में। तो इसको कहेंगे गुडविल इज पेड प्राइवेटली. समझ पा रहे हो?
Goodwill is paid privately. जब प्राइवेटली क्वेश्चन में लिखा हुआ आ जाए कि गुडविल इज पेड प्राइवेटली, तो बिजनेस में नहीं हुआ ना, ये तो प्राइवेटली कराया आपने, तो इसकी कोई जर्नल एंट्री नहीं बनती, इसकी कोई जर्नल एंट्री, सही है ना, तो इसकी कोई एंट्री बनेगी, no entry will be passed. तो क्वेश्चन तो पूरा ऐसे ही समझा हमने जो समझना हम चाह रहे थे, लेकिन आगे उसमें क्या लिख दिया उसने, ये गुडविल इज पेड प्राइवेटली, तो हम उसकी कोई भी जर्नल नहीं बनाएंगे, इतनी सी बात है। इस बात को सब लोग लिख लीजिए और फिर चल रहे हैं केस टू पे। हम्म, सेकंड देखिए, टॉपिक लिखिए, when goodwill is brought, when goodwill is brought by new partner, when goodwill is brought by new partner, goodwill is brought by new partner and retained in the business, and retained in the business. Goodwill का पैसा आया और वो बिजनेस में रख लिया गया। अब देखो जब कोई नया पार्टनर आता है ना, तो वो सिर्फ गुडविल का पैसा नहीं लाता, बल्कि वो अपने साथ कुछ कैपिटल भी तो लाएगा। ऐसा थोड़ी है खाली हाथ आ जाएगा, भैया मुझे रख लो, कुछ पैसा भी लेके आएगा। तो साथ में हम ये मान रहे हैं कि ये कुछ कैपिटल भी लाया, सपोज दो लाख, और कुछ गुडविल लाएगा। वो गुडविल कितनी लाएगा वो भी हम देखते हैं। एंट्री समझिए पहले। तो वो क्या बताया हमने, दो चीज ला रहा है, तो या तो कैश में लाएगा या चेक के थ्रू लाएगा। तो आप लिखेंगे कैश अकाउंट डेबिट या फिर बैंक अकाउंट डेबिट, इनमें से कुछ एक अकाउंट डेबिट होगा, इसमें कोई परेशानी। टू, अब ये जो पैसा लाया है ये बताएंगे किस चीज का लाया है, तो to new partners capital account, कि भाई अपने कैपिटल का लाया और कुछ अपनी गुडविल का लाया, तो कहा जाएगा to premium for goodwill account.
Cash account debit to new partners capital to premium for goodwill. और इसके बाद ये जो कैपिटल का भाई वो तो उसका अपना है, लेकिन जो प्रीमियम का है वो किसके लिए लाया है? जिन लोगों को सेक्रीफाइस हो रहा है उसकी वजह से, उनके लिए लाया है। तो आप लिखेंगे premium for goodwill debit to sacrificing partners capital account. और अगर क्वेश्चन में वर्ड यूज कर रहा है करंट, तो आप करंट अकाउंट लिख देंगे नीचे। तो जैसे फिक्स कैपिटल होते हैं उसमें करंट आता है, नॉर्मल कैपिटल में कैपिटल आता है, फिक्स में करंट आता है, ध्यान रखेंगे। अब इसी को हम इस वाले क्वेश्चन पे अगर हम अप्लाई करें तो ये कुछ इस तरह लगेगा आपको कि bank account debit to C's capital to premium for goodwill, सही है ना। कैपिटल के कितने लाया? इतने, और प्रीमियम के कितने लाया? समझिए, ये कह रहे हैं गुडविल ऑफ द फर्म, पूरी फर्म की गुडविल कितनी है, ये कितने शेयर से आना चाह रहा है? वन फोर्थ से, तो साठ हजार का वन फोर्थ लेके आएगा ये, सही है, पूरा नहीं लाएगा। साठ हजार का वन फोर्थ कितना लाएगा? तो ये लाएगा दो लाख पंद्रह हजार रुपए। जब क्वेश्चन में लिखा हो गुडविल ऑफ द फर्म तो आप ऐसे डिवाइड करके निकाल लेंगे, लेकिन अगर कहे कि एंड ब्रिंग इतने रुपए फॉर गुडविल, तो फिर तो खुद ही दे रखा है कितने रुपए लाया। और उसके बाद ये जो प्रीमियम का पैसा आया है इसको किसको देना है हमें? तो एज कैपिटल और बीज कैपिटल। सिर्फ ये पंद्रह हजार रुपए इनकी बात हो रही है भाई, दो लाख तो आपने लाया वो कैपिटल के, पंद्रह हजार रुपए को इस सेक्रीफाइसिंग रेशियो में कर देंगे थ्री इस टू टू में, जो कि आपका नौ हजार एक को मिलेगा और छह हजार एक को मिलेगा थ्री इस टू टू के हिसाब से। जब पंद्रह हजार का थ्री इस टू टू कर देंगे। खूब अच्छी तरह से समझ लो, ये हमने सेकंड केस देखना चाह रहे हैं जिसमें गुडविल आ रही है और पार्टनर्स ने वो अपने पास रख ली। अभी देखना चाह रहे हैं कि इस चीज़ को क्वेश्चन में कैसे करें। एक क्वेश्चन देख लीजिए ताकि समझ में आ जाए कि क्या क्या करना होता है। क्वेश्चन में कह रहे हैं देखो, ए एंड बी दो लोग हैं थ्री टू टू में, कहानी सुनिए, ए और बी दो लोग थ्री टू टू में, कह रहे हैं A and B gives half of their respective shares to C. A और बी ने अपने अपने शेयर का आधा जो है वो बी को दे दिया, सी को दे दिया। कह रहे हैं C brings premium for goodwill कितना नहीं पता, लेकिन कह रहे हैं वो गुडविल का पैसा लेकर आया है। कह रहे हैं C brings premium for goodwill in cash. फिर बताया गया देखो गुडविल वॉज वैल्यूड एट चालीस हजार, इसका मतलब ये पूरी फर्म की गुडविल है। कह रहे हैं पास करिए journal entry for the treatment of goodwill. तो सबसे पहले तो हम अगर जर्नल बनानी शुरू करेंगे तो हमें पता लगेगा कि क्वेश्चन में कह रहे हैं सी पैसा लाया है, जब पैसा लाएगा तो कैश डेबिट करना पड़ेगा। कह रहे हैं कैश में लाया, कैश अकाउंट डेबिट टू किस चीज का पैसा लाया है, प्रीमियम फॉर गुडविल। अब सवाल ये उठता है कितने रुपए लाया, तो बताइए हमारे भाई कितने रुपए लाया, तो हमें पता ही नहीं लगेगा भाई, इसका रेशियो तो बताओ। तो रेशियो के लिए कहा है कि ए और बी ने अपने अपने शेयर का आधा इसको दे दिया। तो पहले यहां देखिए शेयर सेक्रीफाइस्ड बाय ए, अपने शेयर का आधा थ्री बाय फाइव का आधा कितना हो गया थ्री बाय टेन, और share sacrificed by B two by five का आधा टू बाय टेन। क्या इतनी बात सही लग रही है? अब हम कह सकते हैं यहाँ पे सीज शेयर विल बी, जो मिला उसे प्लस कर लो, फाइव बाय टेन हो गया। इसको फाइव बाय टेन कह लो या वन अपॉइंट टू कह लो, एक ही बात है। इसके हिसाब से गुडविल को जब काटोगे तो बीस हजार आ जाएगा जी। पहले भी तो ऐसे ही करा था पिछले वाले क्वेश्चन में, साठ हजार था, वन अपॉइंट फोर से करा तो आ गया था। अब हमें ये बताना है किस पार्टनर के पास कितनी गुडविल गई, दो एंट्री बनती है ना। फिर आप चले premium for goodwill debit to A's capital to B's capital. क्या बताना चाह रहे हैं किसके पास कितनी गई, टोटल तो बीस है। अब इनका सेक्रीफाइस पता लगा पहले हमें किसने कितना सेक्रीफाइस कराया, तो जो जितना दे रहा है वही तो सेक्रीफाइस है इनका। ये दे रहा है तीन और ये दे रहा है दो, थ्री टू टू में इनका सेक्रीफाइसिंग रेशियो आ जाएगा। तो इसको थ्री टू टू में कर दिए, बारह आठ बताया जा रहा है, मैं लिख रहा हूँ बारह आठ। देख के बताइए कुछ समझ में आया नहीं आया? आ गया। ये इलस्ट्रेशन नंबर नाइनटीन है आपका, बताइए अभी करेंगे इसका आगे कल करेंगे? नहीं टेस्ट देने आओगे? हम्म।